रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर लिया हम, ठीक है। तो लास्ट क्लास हम लोग हीटिंग इफेक्ट का इंट्रोडक्शन करके छोड़ा था, ठीक है। तो आज का क्लास हम लोग पढ़ेगा प्योरली रेजिस्टिव सर्किट के बारे में। लास्ट क्लास हम बताया था कि प्योरली रेजिस्टिव सर्किट क्या होता है, इसमें जिसमें रजिस्टर को बैटरी कनेक्ट करता है और जो एंटायर सोर्स, जो एंटायर एनर्जी है वो कम्प्लीटली हीट का फॉर्म में रिलीज होता है, ठीक है। जो एंटायर एनर्जी है वो कम्प्लीटली हीट का फॉर्म में रिलीज होता है। जैसे कि हम लोग का पंखा जब फैन चल रहा था, फैन में भी हीट, फैन गर्म हो जाता है, स्विचेस गर्म हो जाता है, बल्ब तो कम्प्लीटली हीट का बेसिस में ही है, हीटिंग का वजह से बल्ब जल रहा है, आयरन वो भी हीट का ऊपर, हीट का हीटिंग इफेक्ट का एप्लीकेशन है, टोस्टर, ओवन, हीटर, सब हीटिंग इफेक्ट का ऊपर है, ठीक है। ओके, अब जो प्योरली रेजिस्टिव सर्किट का डायग्राम है जिसमें ये एक रजिस्टर है आर है, तुम लोगों को क्लास 11 में इसका ऊपर डिटेल में मिलेगा काफी अच्छे से।
ठीक है।
ओके, तो इसमें एक्चुअली हो क्या रहा है, सिंस बाय ओम्स तो क्या आता है, V is proportional to I, हाँ या ना। और सिंस ये एक प्योरली रेजिस्टिव सर्किट है, ऑब्वियस बात है इसका रेजिस्टेंस थोड़ा सा हाई होगा, है ना, होगा। सिंस ये प्योरली रेजिस्टिव सर्किट है तो इसमें रेजिस्टेंस थोड़ा सा हाई होगा। अब मान लो तुम वोल्टेज 50 वोल्ट, मान लो तुम वोल्टेज 50 वोल्ट दिया है, ठीक है, तो ऑब्वियस बात है अगर हाई वोल्टेज मतलब हाई करंट, एग्री करता है?
हाँ सर।
हाई वोल्टेज मतलब हाई करंट, एग्री करता है ना, क्योंकि V is proportional to I है, तो अगर वोल्टेज ज्यादा होगा तो करंट भी ज्यादा होगा, इस बात से एग्री करता है। बट ये रजिस्टर क्या करेगा, उस फ्लो ऑफ करंट को अपोज करेगा, तो अपोज करने के दौरान ऑब्वियस बात है सिंस करंट को कंप्लीटली फ्लो नहीं कर पा रहा, ऑब्वियस बात है करंट तो स्टीडी करंट फ्लो हो रहा है पूरा सर्किट में, पर जितना होना चाहिए उतना नहीं हो रहा है ड्यू टू द अपोज, तो जिस वजह से वो बाकी बचा हुआ एनर्जी को हीट का फॉर्म में रिलीज करता है।
हाँ। हाँ सर।
तुम एक एग्जांपल ले सकता है, जब मान लो को, कोई गाड़ी ले लो, हाँ गाड़ी बहुत स्पीड से आ रहा है, एकदम अचानक से ब्रेक मारो ताकि वो इमीडिएटली रुक जाए, तुम ब्रेक मारेगा इमीडिएटली रुक जाएगा, पर तुम देखना टायर गर्म हो जाएगा, हाँ या ना, ये एग्री करता है। जब एक स्पीडिंग कार को तुम अचानक से ब्रेक मारेगा एकदम टाइट ब्रेक, तो उसका टायर इमीडिएटली गर्म होगा।
हाँ हाँ।
क्यों? क्योंकि उसमें इमीडिएटली फ्रिक्शन फोर्स भी लग रहा था, तुम भी ब्रेक लगाया, वो इमीडिएटली ब्रेक लगा, तो एंटायर माने उसको रोकने में सारा एनर्जी खर्च कर रहा था, तो फ्रिक्शन फोर्स का वजह से वो हीट जनरेट हुआ। वैसे यहाँ पे कहानी है, यहाँ पे उस ओपोजिस, ओपोजिंग फोर्स का वजह से यानी कि रजिस्टर का वजह से हीट जनरेट हुआ है, ठीक है। जैसे वहाँ फ्रिक्शन फोर्स का वजह से हीट जनरेट हुआ था, यहाँ पे ये अपोजिंग फोर्स कौन है, रजिस्टर, जो हीट जनरेट कर रहा है करंट को रोक के।
ठीक है।
तो यही है प्योरली रेजिस्टिव सर्किट, जिसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन देखो, Practical application of heating effect या फिर जूल्स हीटिंग, एक ही बात है। पहला देखो, the generation of heat in a conductor is an inevitable consequence, मतलब इसको रोका नहीं जा सकता, ऐसा कोई भी डिवाइस नहीं है जो गर्म नहीं होगा। तो हीट रिलीज होना एक यूनिवर्सल ट्रूथ बोल सकते तुम। तो इनएविटेबल कॉन्सिक्वेंस मतलब इसको रोका नहीं जा सकता, हीट रिलीज होगा ही होगा, ठीक है। तो इसका इस्तेमाल कैसे किया, इसको एडवांटेज में कैसे बदला, देखो it is used in very various appliances like electric iron, electric heater etcetera. तो टोस्टर, हीटर, आयरन, ये सब बना के हम लोग हीटिंग इफेक्ट का इस्तेमाल कर रहे हैं। सेकंड देखो, इसको हम लोग इलेक्ट्रिक बल्ब में भी इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि लाइट प्रोड्यूस हो। तीसरा देखो, another application of heating effect is the fuse, it prevents over heating of electrical appliances. कहने का मतलब यह है, देखो मान लो ये एक फ्रीज है, रेफ्रिजरेटर, हर्ष आया,
नहीं।
इसमें वायर कनेक्टेड है, इस वायर में हम रेड कलर का एक फ्यूज ऐड कर दिया, ओके, इस वायर में एक रेड कलर का हम फ्यूज ऐड किया हुआ है। अब मान लो इसका कैपेसिटी है 15 एम्पेयर का, उससे ज्यादा कैपेसिटी है नहीं, यानी कि रेफ्रिजरेटर को भी 15 एम्पेयर करंट चाहिए। अगर 15 एम्पेयर करंट से रेफ्रिजरेटर को करंट 15 एम्पेयर से ज्यादा करंट अगर मिलता है तो रेफ्रिजरेटर का खराब होने का चांसेस है, ठीक है। तो हम लोग क्या क्या बीच में फ्यूज वायर ऐड कर दिया, अगर 15 एम्पेयर से ज्यादा करंट फ्लो हो तो ये वायर मेल्ट हो जाएगा, और अगर वायर मेल्ट हो गया तो जो बीच का कनेक्शन है वो ब्रेक हो गया, यानी कि हाई करंट रेफ्रिजरेटर तक पहुँचा ही नहीं और रेफ्रिजरेटर सेफ है। हम फिर से रिपीट करते हैं, क्या कर रहे हैं?
रेफ्रिजरेटर बंद हो जाएगा।
हाँ, हम फिर से रिपीट करते हैं, हम क्या कर रहे हैं, हम बीच में एक फ्यूज वायर ऐड कर रहे हैं जो रेड कलर से डिनोट कर रहा है, और ये फ्यूज वायर क्या है, जो 15 एम्पेयर से ज्यादा करंट नहीं झेल सकता। अगर 15 एम्पेयर से ज्यादा करंट फ्लो हुआ तो ये फ्यूज वायर क्या होगा, पिघल जाएगा। और हम यहाँ पे 15 एम्पेयर का ही फ्यूज वायर लगाया, क्यों? क्योंकि रेफ्रिजरेटर में भी हमको 15 एम्पेयर से ज्यादा करंट चाहिए नहीं। तो जैसे ही हाई करंट फ्लो होगा क्या होगा, ये पिघल जाएगा। तो पिघल गया मतलब सर्किट ब्रेक, इधर से इधर करंट जा ही नहीं पा रहा है, हेंस मेरा रेफ्रिजरेटर सेफ है। कोई डाउट? तो कैसे फ्यूज, फ्यूज का एप्लीकेशन हुआ, माने हीटिंग इफेक्ट का एप्लीकेशन हुआ?
सर रियल अभी तो प्रेजेंट में मॉडर्न टाइप्स वाला फ्यूज आप बता सकते हैं अभी।
हाँ, अब थोड़ा डेवलप्ड हो गया, ऑब्वियस बात है, अभी वो गिर जाता है एमसीबी ये सब, अभी अलग अलग तरह का आ गया। ये स्टार्टिंग का एकदम इनिशियल जहाँ पे वायर का इस्तेमाल करता था। क्लियर? आगे बढ़े
ठीक है।
तो देखो एक एप्लीकेशन है इलेक्ट्रिक बल्ब। तो इलेक्ट्रिक बल्ब में जो मेटल है वो क्या है, टंगस्टन, यानी कि जो फिलामेंट है टंगस्टन मेटल से बना है। क्यों इस्तेमाल किया है? Because इसका मेल्टिंग पॉइंट काफी हाई है। ओके डन। और ऑब्वियस बात है इसका रेजिस्टेंस भी हाई है, तो अगर हाई रेजिस्टेंस ऑफर करेगा तो हीटिंग भी, हीट भी ज्यादा प्रोड्यूस करेगा। कोई डाउट?
नहीं।
तो tungsten is a metal used to make filament because it offers high resistance and produces more heat and it has very high melting point, मतलब जल्दी से पिघलेगा नहीं है, तो यानी कि ज्यादा लंबा समय तक हीट प्रोड्यूस कर सकता है। कोई डाउट? क्लियर? सेकेंड थिंग, क्या टंगस्टन जो फिलामेंट है क्या वो मेटल है? और हम लोगों को मालूम है मेटल ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर सकता है,
हाँ।
इसलिए बल्ब्स का अंदर देखो, the bulbs are usually filled with inactive nitrogen and argon gases instead of oxygen. क्यों? To prolong the life of the filament. अगर ऑक्सीजन हुआ तो वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर सकता है और मेटल में वो लग सकता है, जंग लग सकता है। तो यानी कि to prolong the life of the filament, यानी कि फिलामेंट का लाइफ स्पेन बढ़ाने के लिए, लाइफ स्पेन बढ़ाने के लिए नाइट्रोजन एंड आर्गन गैसेस का इस्तेमाल करता है। तो tungsten do not react with nitrogen and argon like oxygen. जिस तरह से ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है वैसे नाइट्रोजन या आर्गन के साथ रिएक्ट नहीं करता। तो देख लो एक बार, इलेक्ट्रिक बल्ब में कोई डाउट किसी को भी? ठीक है ना दिया,
हाँ भैया।
प्राची, केसर, ओके।
हाँ भैया।
हाँ सर।
आयरन का डायग्राम कैसा बनाया हम बताओ? <laughs> अच्छा बनाया ना?
सही है। हाँ।
अरे electric iron, it is one of the application of heating effect. इसमें जो जैसे बल्ब में फिलामेंट यूज हो रहा था, जो मेटल वाला पार्ट यूज हो रहा था फिलामेंट, वो था टंगस्टन। इसमें जो अच्छा, फिलामेंट को हम लोग हीटिंग एलिमेंट भी बोलता है। हीटिंग एलिमेंट क्या हुआ, जिसका वजह से हीट रिलीज हो रहा है। तो बल्ब में जो हीटिंग एलिमेंट है वो है फिलामेंट। वैसे ही आयरन में जो हीटिंग एलिमेंट है वो है निक्रोम। तो आयरन में जो हीटिंग एलिमेंट है वो निक्रोम, मतलब निक्रोम का वजह से हीट प्रोड्यूस हो रहा है। तो nichrome is used as heating element because it has higher resistivity than its constituent metals and also gets heated. तो ये इजीली गर्म हो जाता है। तो हम लोग का जो पानी गर्म करने वाला रॉड है वो भी निक्रोम से बना हुआ है, जो हीटर है वो भी निक्रोम वाला एलिमेंट से बना है, और जो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक आयरन का है ये भी निक्रोम से बना है। तो देखो ये वायर वाला कॉर्ड है जो ऐसे आके कनेक्टेड है, और ये वाला पार्ट हो गया निक्रोम वायर, निक्रोम वाला एलिमेंट मतलब हीटिंग एलिमेंट। ये गर्म होता है इसलिए आयरन का नीचे वाला लेयर गर्म होता है। तो निक्रोम हम लोग पढ़ा था जो एलॉय का रेजिस्टिविटी यूजुअली हाई होता है कंस्टिट्यूएंट मेटल से, ये हम लोग पढ़ा था। निक्रोम किस किस से बना? निकल से बना है, क्रोमियम से बना है, है नहीं? तो क्रोमियम और निकल, निकल और क्रोमियम का भी रेजिस्ट, निकल और क्रोमियम से भी ज़्यादा रेजिस्टिविटी है निक्रोम का, जिससे बना उससे ज़्यादा है, इस वजह से निक्रोम का इस्तेमाल किया गया है। कोई डाउट? आगे बढ़े,
हाँ।
इतना तक क्लियर है ना? जो निक्रोम का क्यों यूज किया है? Because nichrome का रेजिस्टिविटी मेटल से हाई है, वो जिससे बना उससे हाई है।
निक्रोम के नीचे एक आयरन की प्लेट लगा देता ताकि हीट उसमें आ जाए।
हाँ, वो हीट तो ट्रांसफर हो जाएगा।
ठीक है ना?
हाँ।
आगे बढ़े। इसमें से एसर्शन रीजन ऐसे भी आएगा, ऐसा नहीं बोलेगा write about electric iron, write about electric bulb, ये नहीं पूछेगा डेफिनेटली।
बड़ो सर।
आप पूछ सकते हो why nichrome is used as an heating element, तो यही लिखना है because it has higher resistivity than its constituent elements and also gets heated, गर्म हो जाता है यानी कि हीट रिलीज करता है। फिर नेक्स्ट टॉपिक है इलेक्-, अच्छा ये बोल सकता है जो हीटिंग इफेक्ट का एप्लीकेशन के बारे में लिखो, तब बल्ब, आयरन, फ्यूज दो दो लाइन में लिख देना, एकदम डिटेल एक्सप्लेन नहीं करना है, चांस कम है वैसे देने का। अब तो electrical fuse, electrical fuse is an electrical safety device that protects the circuit and appliances by stopping the flow of high current. अभी अभी हम लोग एग्जांपल देखा, ये एक सेफ्टी डिवाइस का तरह काम करता है जो अप्लायंस को बचा के रखता है। कैसे? करंट को रोक देता है, खुद पिघल जाएगा और सर्किट को ब्रेक कर देगा, खुद पिघल के सर्किट को ब्रेक कर देगा। हम दिखाता देखो, मान लो ये एक सर्किट है जो हम ब्लैक कलर से बना रहा है, तो बीच में देखो हम ये वाला हम थोड़ा सा बैंड करके डिनोट कर दिया रेड कलर से, ये मेरा मान लो फ्यूज वायर है। हम बोल के रख रहा है इसका, इसका करंट रिक्वायरमेंट मेरा 4.9 एम्पेयर है, सपोज 4.9 नहीं, हम बोल रहे थे 5.1 एम्पेयर है, ठीक है, इसका करंट रिक्वायरमेंट 5.1 एम्पेयर है। तो ऑब्वियस सा बात है अगर 5.1 से ज्यादा करंट फ्लो होगा तो क्या ये डिवाइस खराब होगा?
हाँ सर।
तो ऐसा ना हो इसलिए हम फ्यूज वायर लगा दिया 5 एम्पेयर का। तो अगर बाई चांस 5.8 एम्पेयर का करंट फ्लो हुआ या 7 एम्पेयर का करंट फ्लो हुआ तो ये वायर क्या होगा? पिघल जाएगा।
टूट जाएगा।
पिघल गया तो देखो सर्किट ब्रेक, अब करंट फ्लो ही नहीं हो पा रहा है और ये डिवाइस सेफ है, ये डिवाइस सेफ है, कोई डाउट?
नहीं।
तो फ्यूज वायर एक फिक्स्ड रेटिंग का आता है, ऐसा नहीं जी हम लोग को, अ, 4 एम्पेयर का फ्यूज वायर मिल जाएगा या 7 एम्पेयर का फ्यूज वायर मिल जाएगा, नहीं। Fuse wire 1 2 3 5 10 and 15 ampere का आता है। फ्यूज वायर का जो रेटिंग है या तो 1 एम्पेयर है, 2 एम्पेयर है, 3 एम्पेयर है, 5 एम्पेयर है, 10 एम्पेयर है एंड 15 एम्पेयर है। कोई डाउट? तो ये है फ्यूज वायर का रेटिंग अवेलेबल। तो 5.1 एम्पेयर रजिस्टर को था इसलिए हम 5 एम्पेयर वाला इस्तेमाल किया, हम 10 एम्पेयर वाला फ्यूज वायर इस्तेमाल नहीं किया। हम 5 एम्पेयर वाला इसलिए इस्तेमाल किया because मेरा रजिस्टर का रिक्वायरमेंट 5.1 एम्पेयर था, तो 0.1 में चलो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। मान लो इसका करंट रिक्वायरमेंट 9 एम्पेयर होता तो हम कौन सा फ्यूज वायर इस्तेमाल करता?
सर फाइव एम्पियर वाला।
हम्म नहीं टेन एम्पियर वाला। वो ज़्यादा क्लोजेस्ट है।
सर हो जाएगा।
अगर नाइन एम्पियर रिक्वायरमेंट है फाइव एम्पियर का फ्यूज वायर लगाते वो तो हर बार पिघलते रहेगा बार बार तुम क्या बार बार फ्यूज वायर चेंज करेगा?
सर हम फ्यूज वायर ही नहीं लगाएगा।
लगाएगा, क्यों नहीं लगाएगा? हम टेन एम्पियर वाला लगा देगा। हालाँकि वन एम्पियर ज़्यादा, चलो वन एम्पियर से उतना फ़र्क नहीं पड़ेगा। ऐसा थोड़ी है डेली ही हाई करंट फ्लो होगा। तो वन एम्पियर से उतना फ़र्क नहीं पड़ेगा। हल्का सा डिवाइस में नुकसान होने का चांसेस है, पर उतना नहीं होगा। हाई करंट फ्लो होने से ही होता है। तो नाइन एम्पियर का रिक्वायरमेंट में 9.1, 9.5 चल जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है? तो उतना करंट फ्लो हो भी जाए तो प्रॉब्लम नहीं होगा।
ठीक है।
पर हाँ नाइन एम्पियर का रिक्वायरमेंट में 20 एम्पियर 25 एम्पियर फ्लो नहीं होना चाहिए। इसलिए तुम आराम से 10 एम्पियर का फ्यूज वायर लगा सकता है। जो क्लोजेस्ट है उसका लगाना है, ठीक है? या ऊपर का ही लगाना है।
सर सर हमें समझा रहे कि तुम्हें बड़े होके इलेक्ट्रिशियन बनना है।
नहीं नहीं, वैसा नहीं।
आपके घर में वायर लगाना है।
तो समझ फ्यूज वायर समझ गया ना क्या है, कैसे काम कर रहा है? किसी को डाउट फ्यूज वायर में? हम ये रेटिंग वाला बात इसलिए बताया because इसमें एक अच्छा एमसीक्यू आ सकता है। इसमें एक अच्छा एमसीक्यू आ सकता है, हम बताएगा क्या है। मान लो एक एमसीक्यू तो चलो हम बता देते हैं, मान लो हाँ। वही ले लो। मान लो बोला एट एम्पियर इसमें करंट रिक्वायरमेंट है। अब बताओ फ्यूज वायर कितना का लगाएगा? तो लोग चार ऑप्शन दे रहा है। A five ampere B eight ampere C nine ampere D ten ampere. बताओ कौन सा रेटिंग का फ्यूज वायर लगाएगा?
Nine ampere.
हम अभी तो बोला नाइन एम्पियर का एग्जिस्ट ही नहीं करता फ्यूज वायर, अभी हम वही तो बोला।
एट एम्पियर फाइव एम्पियर
क्या यहाँ नाइन एम्पियर का है? नहीं है, तो हम टेन एम्पियर का लगाएगा, उससे ऊपर वाला का। तो सही ऑप्शन ऑप्शन डी है, ना कि एट ना कि नाइन, ये याद रखना। स्टूडेंट लोग जल्दबाजी में एट एम्पियर टिक कर देता है, बट सिंस एट एम्पियर का फ्यूज वायर ही एग्जिस्ट नहीं करता तो हम टेन एम्पियर का ही लगाएगा, ठीक है। तो एमसीक्यू में ये खास ध्यान रखना अगर दे तो। समझ गया ना?
इसमें भी फाइव का नहीं लगा सकता।
नहीं लगाएगा, हम लोग ऊपर का ही लगाएगा, कम का क्यों लगाएगा? कम का इसलिए नहीं लगाएगा, मान लो अगर एट एम्पियर रिक्वायरमेंट है तो ऑब्वियस बात है सिक्स एम्पियर या सेवन एम्पियर करंट फ्लो होना ऑब्वियस बात है, ये तो होते ही रहेगा डेली। तो क्या तुम रोज फ्यूज वायर को बदलेगा क्या?
नहीं।
अगर एट एम्पियर करंट रिक्वायरमेंट है तो सिक्स एम्पियर या सेवन एम्पियर या एट एम्पियर वो तो रोज ही फ्लो होगा। और तो फाइव एम्पियर का फ्यूज वायर लगा के क्या रोज फ्यूज वायर बदलते रहेगा? नहीं ना, तो करंट रिक्वायरमेंट से ज्यादा एम्पियर का ही तुमको फ्यूज वायर लगाना है, जितना रिक्वायरमेंट है उससे ज्यादा वाला का ही फ्यूज वायर चाहिए। कोई डाउट?
तो कभी लो वाला नहीं होगा, उससे ऊपर वाला का होगा which is ten ampere यहाँ पे, मेरा एग्जाम्पल में। कोई डाउट फ्यूज वायर वाला एग्जाम्पल में? किसी को भी? तो fuse wire is connected in series, obvious बात है सीरीज में लगाना पड़ेगा, पैरेलल में लगाएगा तो दूसरा वायर से फ्लो हो जाएगा ना। क्या फ्यूज वायर को पैरेलल में लगा के कोई फायदा है?
नहीं।
तुम देखो, मान लो ऐसे है और हम इसको ऐसे लगा दिया फ्यूज वायर को, ऐसे लगा दिया यहाँ पे, ये फ्यूज वायर है, क्या फायदा? करंट तो यहाँ से पास हो ही जाएगा ना, कोई फायदा होगा? तो फ्यूज वायर को पैरेलल में लगाने का कोई फायदा नहीं है, इसलिए fuse wire is always connected in series. कोई डाउट? इतना तक क्लियर किसी को भी? केसर, प्राची, आगे बढ़े। तो फ्यूज वायर या तो किसी मेटल से बन सकता है या किसी एलॉय का भी हो सकता है। फ्यूज वायर का मेल्टिंग पॉइंट लो होना पड़ेगा ताकि पिघल जाए जल्दी से। तो देखो, it consist of a piece of wire made up of a metal और एलॉय जिसका मेल्टिंग पॉइंट लो है। तो जब एक्सेस करंट फ्लो होगा तो ये मेटल पिघल जाएगा and breaks the circuit. Thus it prevents overheating of electrical appliances. देख लो कोई डाउट?
भैया स्क्रीन चेंज।
देख लो कोई डाउट? तो हाई करंट फ्लो होगा ही नहीं तो डिवाइस भी हीट नहीं होगा, ऑब्वियस बात है। अगर रिक्वायरमेंट से ज़्यादा करंट फ्लो होगा तो डिवाइस हीट हो जाता है, और एक्सेस हाई करंट हुआ तो डिवाइस खराब हो गई। इसलिए बोला ना, अगर 5 एम्पियर रिक्वायरमेंट है, 5.2, 5.3 एम्पियर करंट फ्लो हो भी जाता है तो डिवाइस आसानी से खराब नहीं होगा, जस्ट थोड़ा सा हीटअप होगा, थोड़ा सा हीटअप होगा हल्का सा, और कुछ नहीं। इसलिए तुम देखना रेफ्रिजरेटर या टीवी भी थोड़ा तो गर्म हो ही जाता है चलते चलते। तो यहाँ तक कोई डाउट? फ्यूज वायर तक चेक करो। इसके बाद पर्टिकुलरली सम्स ही आने वाला है। अब थ्योरी खत्म, अब थ्योरी में कुछ नहीं है, ऑलमोस्ट सम्स आएगा। पावर का डेफिनेशन है, कुछ नहीं है, मेन थ्योरी खत्म। इतना तक किसी को भी डाउट है चेक कर लो एक बार, इलेक्ट्रिक फ्यूज, इलेक्ट्रिक बल्ब या जो भी है। हम आगे बढ़ सकता है या कुछ पूछना है इसमें किसी को भी, या दोबारा कुछ समझना है? हाँ या ना?
ठीक है सर, सही है।
बाकी लोग, राघव,
नहीं भैया।
केसर, प्राची, कृष्णा, <clears throat> Krishna कल मैथ्स का क्लास नहीं किया था ना तुम? क्या किया था? या लेट से ज्वाइन हुआ था शायद। जो भी है देख लेना, वीडियो अपलोडेड है, मिला लेना। तुम आगे बढ़ता देखो, ये डिटो सेम क्वेश्चन दो हज़ार तेईस वाला में एमसीक्यू में आया था, तो जो किया था उस लोग का आंसर ही याद था, टेंशन का बात ही नहीं था। What should be the rating of fuse wire for an electric iron which consumes 1 kilowatt power operated 220 volt? ठीक है, क्या बोला है? रेटिंग ऑफ फ्यूज वायर पूछा, मतलब कितना रेटिंग होना चाहिए। तो पहले हमको ये देखना पड़ेगा कि इस इलेक्ट्रिक आयरन का करंट रिक्वायरमेंट क्या है, हमको इसका करंट रिक्वायरमेंट जानना पड़ेगा। तो देखो हमको पावर गिवन है वन किलोवाट, किलो मतलब thousand, so one thousand watt. I hope सबको मालूम है जो पावर का एसआई यूनिट वाट होता है, क्लास नाइन में मिला ही है, है ना? पता है ना सबको पावर का एसआई यूनिट वाट होता है, डब्ल्यू आया ना?
हाँ। हाँ हाँ।
ठीक है। फिर वोल्टेज कितना दिया हुआ है? 220 वोल्ट। तो हम लोग को मालूम है power equal to V I, तो पावर कितना हजार इक्वल टू दो सौ बीस इंटू आई। तो तुम कैलकुलेशन करेगा तो आई का वैल्यू देखो 4.54 आया। तो हमको मालूम है इसका क्लोजेस्ट जो मेरा रेटिंग वायर फ्यूज वायर है वो है 5 एम्पियर का। तो देखो a fuse wire of 5 ampere should be used, check करो। मान लो 7 एम्पियर आंसर आता तो हम लिखता a fuse wire of 10 ampere should be used. तो जो भी आंसर आ रहा है उसका ऊपर का रेटिंग लिखना है। अगर मान लो आंसर 13 एम्पियर आता तो हम क्या लिखता, a fuse wire of 15 ampere should be use.
Sir फिफ्टीन के ऊपर का तो कोई एम्पेयर आएगा नहीं इधर पे, फिफ्टीन से कम ही आएगा सब।
सब नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, हाँ इतना ही चाहिए। कोई डाउट? एक बार देख लो,
हम लोग का बुक में तो फिफ्टीन भी नहीं दिए है।
जान दो ना, हम बता दिया, बाई चांस दे दे तो हाई चांस है ना ही दे इस टाइप का क्वेश्चन, हम फिर भी बता दिया क्योंकि हमको एक दो जगह एमसीक्यू में दिखा था इसलिए तब बता दिया, जब पता रहना चाहिए। आ जाए तो अच्छा बात है, नहीं आया तो भी अच्छा बात है। एक बार देख लो, कोई डाउट?
सर।
हाँ बोलो। आ गया रजनी?
सर हाँ सर ये क्लास रिकॉर्ड होगा ना?
हाँ रिकॉर्ड तो हो ही रहा है।
हाँ ठीक है।
हम्म, कोई बात नहीं, एक बार कुछ खास नहीं बताया, बेसिक सी है, तुम देखेगा तो समझ जाएगा, फिर भी नहीं समझ आता तो हमको बोलना, हम दोबारा समझा देगा, ठीक है?
हाँ।
कुछ खास नहीं है। यहाँ से देख लो, ये अलग ही है, मतलब प्रॉब्लम नहीं होने वाला। अब देखो what is electric power, it is a rate of consumption of energy, मतलब तुम्हारा कितना एनर्जी यूज हो रहा है विद रेस्पेक्ट टू टाइम। तो वही rate of consumption of energy with respect to time, तुम जितना एनर्जी इस्तेमाल कर रहे हो वही मेरा पावर है। तो SI unit of power is watt, symbol है डब्ल्यू। तो देखो यहाँ पे भी वन वाट आएगा डेफिनेटली।
अच्छे से देखना। P is equal to V I, V मतलब वन वोल्ट ले लेगा, करंट हम ले लेगा वन एम्पेयर, तो ये बनेगा वन वाट। तो what is one watt? जिसमें वन वोल्ट और वन एम्पेयर करंट फ्लो हो रहा है। तो देखो, it is the power consume by device that carries one ampere current when operated on one volt. जब उसमें पोटेंशियल डिफरेंस वन वोल्ट लगा और वन एम्पेयर करंट फ्लो हो रहा है तो ही हम लोग को वन वाट पावर मिलता है। तो what is one watt? तो फॉर्मूला सही डेफिनेशन है। One watt is the power consume by device that carries one ampere current when operated on one volt. एक वोल्ट में ऑपरेट किया, एक वोल्ट का बैटरी में जब एक एम्पेयर करंट फ्लो हो रहा है उसी को वन वाट पावर बोलता है। क्लियर? और जो कॉमर्शियल यूनिट है जो हम लोग यूज करते हैं मार्केट में, मतलब हम लोग का घर में आता है, तुम देखना किलो वाट आता है लिखा हुआ, तुम्हारा watt is a very small unit, watt बहुत छोटा वैल्यू है। जो हम लोग का डे टू डे लाइफ में वहां पे किलो वाट आता है। क्लियर? तो commercial unit of power is kilo watt, K W. जैसे कि अभी हम लोग देखा था वन किलो वाट पावर ऊपर वाला सम में। क्लियर है इलेक्ट्रिक पावर?
हाँ।
अब तो एसआई यूनिट ऑफ एनर्जी सबको पता है जूल, ठीक है, पर एक और हिसाब से देखता है देखो, हीट क्या होता है? पावर इंटू टाइम होता है, पावर वाट, टाइम को our, so watt hour. तो also unit of electrical energy is watt hour, याद रखना। This is not the SI unit, definitely this is not the SI unit. हाँ, तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी मतलब एनर्जी का यूनिट हो गया वाट आवर, एक और यूनिट। तो what is one watt hour? तो one watt hour is the energy consumed when one watt of power is used for one hour. कैसे देखो, A equal to P into T, तो power one watt into time one hour. तो जब हम लोग वन वाट पावर को यूज कर रहे हैं फॉर वन आवर, उसी को बोलते हैं one watt hour. It is the energy consumed जब one watt of power is used for one hour. एक घंटा के लिए अगर हम लोग एक वाट पावर इस्तेमाल कर रहा है तो उस समय जो एनर्जी यूज हुआ वही मेरा वन वाट आवर है। तो फॉर्मूला ही है, फॉर्मूला से ही डेफिनेशन है। पावर को वन आवर मान लिया, टाइम को वन, पावर को वन वाट मान लिया, टाइम को वन आवर मान लिया। एक बार देख लो यहाँ तक कोई डाउट किसी को भी? तो what is one watt hour? One watt, one watt hour is the energy consumed when one watt of power is used for one hour. खत्म। जब एक वाट पावर हम लोग एक घंटा के लिए यूज करता है उसी को वन वाट आवर एनर्जी बोलता है। आगे बढ़े।
हाँ।
अब commercial unit of electrical energy is kilo watt hour. Obvious बात है।
एनर्जी क्या होता है? पावर इनटू टाइम। अब पावर का कॉमर्शियल यूनिट है किलोवाट, टाइम हो गया आवर, तो हो गया ना kilowatt hour. And relationship between kilowatt hour and joule क्या है? देखो किलो का जगह थाउजेंड लिखा और आवर को देखो सेकंड्स में कन्वर्ट किया, बाकी मल्टीप्लाई करके three point six into ten power six joule आ गया। ये एमसीक्यू में आता है। तो वन किलो आवर कितना जूल होता है, तो इतना जूल होता है, याद रखना एमसीक्यू में देता है ये। तो वन किलो वाट आवर में three point six into ten power six joule, याद रखना आसान है, थ्री पॉइंट सिक्स यानी कि power six.
Watt into hour, watt into seconds होगा ना, किलो वाट इंटू आवर्स होगा।
हम किलो वाट इंटू आवर्स निकाला, या ऐसे वाट सेकंड भी होता है, watt second equal to joule, watt second is joule, it is the SI unit. और एक और यूनिट है जो जो बोलता है वाट आवर, और हो गया किलो वाट आवर जो कि हो गया कॉमर्शियल यूनिट।
ऊपर
तो यहाँ पे तुमको तीन यूनिट देखने को मिल रहा है, एक टाइम जहाँ पे आवर का फॉर्म में है, या तो वाट आवर ले लो या तो किलो वाट आवर ले लो, और एक टाइम जहाँ सेकंड का फॉर्म में है जिसको जूल बोलता है, वाट सेकंड, क्योंकि पावर इंटू टाइम ही है ना। तो SI unit watt, SI unit second, so watt second वही मेरा हो गया जूल। ठीक है, कोई डाउट?
नहीं।
बस उतना ही और कुछ नहीं। तो वन किलो वाट आवर में three point six into ten power six joule होता है। तो ये था थ्योरी पार्ट। अब यहाँ से आएगा सम। एग्जाम्पल नंबर देख लेना, सबका में अलग हो सकता है, किसी का में इलेवन पॉइंट वन जीरो होगा जो न्यू बुक है। An electric iron consumes energy at a rate of 840 watt, मतलब तुमको पावर दे दिया, कितना दिया 840 watt. Heating at a maximum rate and 360 watt when heating at a minimum. तो दो पावर का वैल्यू है, ठीक है। और वोल्टेज कितना दिया 220। What are the current in each case, मतलब यहाँ पे दो केस बता दिया, एक मैक्सिमम का केस एक मिनिमम का केस। तो चलो पहले मैक्सिमम का केस लेता है। मैक्सिमम में पावर 840, वोल्टेज 220, सो आई क्या होगा P by we. क्यों? Because P equal to V I, यहाँ से आया है, तो I equal to P by V, यानी कि 840 बाई 220, और देखो कैलकुलेट करके 3.82 एम्पेयर आ गया, खत्म। फिर रेजिस्टेंस भी निकालने दिया है। अब रेजिस्टेंस आसान है, by Ohm's law R equal to क्या होता है we by I, we 220, और आई का जो भी फ्रैक्शन वैल्यू आएगा वो इस्तेमाल करना। तो जब इसका इस्तेमाल करेगा कैलकुलेशन में आएगा 57.60 एम्पियर। हम कैलकुलेशन को अवॉइड कर रहे हैं because calculation तुम लोग का हाथ में है, तुम लोग को प्रैक्टिस करना है। तो इस तरह से देखो करंट और रेजिस्टेंस निकल गया इन केस ऑफ मैक्सिमम, जहाँ पे पावर कंज्यूम मैक्सिमम है। अब मिनिमम में भी सेम कहानी, देखो डिटो सेम है, मिनिमम में क्या दिया हुआ है, power equal to 360 watt, voltage same है 220, सो आई क्या होगा, P by V equal to 360 by 220। Calculation में ये भी कितना आने वाला, 1.64। काटोकटी करे ना, जीरो जीरो कट जाएगा, टू का टेबल में कटेगा। फिर सेम कहानी आर निकालनी थी, R equal to V by I, calculate करेगा one thirty one, one thirty four point one five ohm. तो मैक्सिमम और मिनिमम दो केस था, दोनों केस में निकल गया। डायरेक्ट फॉर्मूला था P equal to V I, check करो, करंट और आर निकालने दिया, करंट निकल गया power P equal to V I से, आर निकल गया ओम्स लॉ से। एक बार देख लो कोई डाउट है क्या, एक बार देख लो कोई डाउट,
नहीं सर सही है।
आगे बढ़ सकता है।
हाँ।
एग्जाम्पल 12.11 इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में आया हुआ है, बोर्ड में ही आया हुआ है बहुत बार। अब देखो इसमें लंबा मेथड क्या है, तीन चार मेथड है, तुम्हारा चॉइस है तुम कौन सा मेथड करना चाहता है। ओके, तुमको अगर याद होगा हम हीट का तीन फॉर्मूला लिखाया था, क्या क्या लिखाया था, H equal to I square R T जो ओरिजिनल फॉर्मूला है जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग, फिर H equal to V I T जो कि विटामिन का फॉर्म है, और H equal to V square by R T. तुम्हारा चॉइस है, तुम तीनों में से किसी का भी इस्तेमाल कर सकता है। अब कौन सा इस्तेमाल करेगा वो डिपेंड करेगा वैल्यू क्या गिवन है। देखो तुम अगर वैल्यू देखिएगा, given H equal to hundred joule, time T equal to one second, R equal to four, find V. अब देख के बताओ कौन सा इस्तेमाल करेगा। तुम्हारे पास एच है, टी है, आर है, वी निकालना है,
H is equal to V I T.
We निकालना है, आई है तुम्हारे पास,
Sorry sir,
third वाला।
question में आई गिवन ही नहीं है,
नीचे वाला सबसे।
तो ये तो ऐसे ही गया बचा यही, तो डायरेक्ट अप्लाई करो ना, क्यों इतना तामझाम करना है, कोई डाउट। तो देखो hundred equal to V square by R, R कितना है four into T, cross multiply करेगा V square equal to four hundred, so what is V, square root of four hundred twenty, twenty V, तो देखो आंसर आ गया। तो फॉर्मूला अगर पता हो तो कैलकुलेशन आसान किया जा सकता है।
ठीक है, तीनों भी याद ही।
तो एक याद है तो दूसरा भी याद है, डिराइव हो जाएगा, don't worry. I square R T और वी आई टी आसान है, तुमको धीरे धीरे V square by R T भी याद हो जाएगा। एक वी आई टी विटामिन और आई स्क्वायर आर टी तो जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग है, याद करना ही है। तो बचा V square by R T. एक बार देख लो कोई डाउट इस सम में किसी को भी, ये इंपॉर्टेंट है रे, स्टार कर लो, एग्जाम में आता है, ठीक है ना। केसर, रजनीन, प्राची, कोई डाउट है इस सब में किसी को भी? हम नोट्स में भी यही मेथड किया है, ऑब्वियस सब आता है, हम श्योर है। अच्छा हम इसमें
पाँच मिनट बाद हम लोग को छुट्टी दे दीजिएगा, वो हम लोग का क्लास है विराज सर के साथ।
हाँ हाँ रुक जाओ रुक जाओ। एच राज सर थोड़ा लेट कर सकेगा, टेंशन मत लो। एच यहाँ पे हम फॉर्मूला को डिराइव कर लिया, टेंशन मत लो, तुम डायरेक्टली इस्तेमाल कर सकते हो, हम डिराइव करके दिखा दिया और कुछ नहीं। ओके, यहाँ पे हम फॉर्मूला को डिराइव करने के बाद इसका इस्तेमाल किया और बाकी तो वही है। अच्छा और करवाया नहीं ना। अब देखो क्वेश्चंस, बुक कहाँ है, बुक कहाँ है, बुक कहाँ है। <clears throat> ये बताओ, why does the cord of an electric heater not glow while the heating element does? बताओ, एक इलेक्ट्रिक हीटर का जो कॉर्ड होता है वो ग्लो नहीं होता है, पर हीटिंग एलिमेंट ग्लो होता है, बताओ क्यों? कौन बता सकेगा? कौन बता सकेगा? जो हीटिंग एलिमेंट है वो ग्लो होता है, तुम देखना हीटर में वो पूरा लाल हो जाता है, रॉड में पूरा लाल हो जाता है, पर जो कॉर्ड है बाहर वो कॉर्ड गर्म नहीं होता, क्यों? देखो हीटिंग एलिमेंट किससे बना है? एलोई से बना है,
हाँ।
तो ऑब्वियस बात है उसका रेजिस्टिविटी हाई है, पर जो कॉर्ड है वो तो वायर है, वो तो किसी मेटल से बना होगा ना, इधर कॉपर और एल्यूमिनियम, तो कॉपर और एल्यूमिनियम का रेजिस्टेंस तो लो होता है ना, तो इसमें से तो करंट ही पास होगा, वो गर्म क्यों होगा?
हाँ। हाँ।
कोई डाउट?
नहीं।
नोट्स में लिखा हुआ यही आंसर लिखा हुआ है, अगर देखना तो देख लो। The heating element of the heater is made up of alloy, जिसका रेजिस्टेंस काफी हाई है, तो जब करंट फ्लो होता है तो it becomes too hot and glows red, but the resistance of the cord which is usually of copper और aluminium is very low, so it does not glow. Clear? ठीक है ना? अच्छा नंबर टू देखो, यहाँ पे हम बहुत बड़ा मेथड किया है, हम नहीं किया मतलब वो स्टूडेंट किया है, पर हम लोग क्या करेगा, फॉर्मूला अप्लाई करेगा। कैसे हम बताता है। क्वेश्चन नंबर टू देखो क्या बोला, पहले क्वेश्चन देख लो। Compute the heat generated while transferring 96,000 coulomb charge, यानी कि तुमको क्यू दिया हुआ है 96,000 इन वन आवर, टाइम कितना दे दिया, वन आवर, और वोल्टेज कितना दिया हुआ है,
थ्री थाउजेंड सेकेंड्स में कन्वर्ट करें क्या?
50 वोल्ट आ रहा है। तो निकालने क्या था, हीट जनरेटेड। एच का फॉर्मूला क्या होता है बताओ,
Sir V I T
क्या होता है?
I square R T
V I T
और
I square R T
और आर तो है नहीं मेरा क्वेश्चन में।
V square by R into V I T V I T
V square by R into T
देखो, क्या मेरे पास क्वेश्चन में आर है?
नहीं।
तो हम अवॉइड करता ना।
नहीं।
V I T V I T
या तो वी आई टी इस्तेमाल करो, यही एक है जिसमें आर नहीं है। तो H equal V I T. अब देखो वी का जगह क्या आ जाएगा?
हाँ।
फिफ्टी। आई का जगह क्यू बाई टी आएगा। अब तुम बैठ, टी बैठा है ना बैठाओ, ऑटोमेटिकली कट गया या नहीं कटा? देखो तो फिफ्टी इंटू क्या बना? आई कितना है? सॉरी क्यू कितना है? नाइन्टी सिक्स थाउजेंड। तो ये जो आएगा वही आंसर है, कोई डाउट?
नहीं।
अब इसमें एक और चीज तुम सोच सकता था, वर्क डन और हीट सेम ही तो है, आया ना? H equal Q into V, हमको मालूम है ना वर्क डन क्या होता है, वी क्यू तो होता है। पर चलो बेहतर है ये टेक्निक लगाओ, ज़्यादा बेहतर होगा। समझ गया? कोई डाउट? तो ये स्क्रीनशॉट ले लो, नोट्स वाला मत करना, नोट्स वाला काफ़ी बड़ा है, उसमें हम आर भी निकाला, आई भी निकाला और फिर आई स्क्वायर आर टी लगाया। एक ही बात है बट फिर भी लंबा है। डन, आगे बढ़े।
हाँ सर।
नंबर थ्री को सेम कहानी, इस बार आर दिया हुआ है, आई दिया हुआ है, टी दिया हुआ है, हीट निकालना है तो what is heat? I square R T. कोई प्रॉब्लम? तो कौन सा फॉर्मूला लगेगा वो डिपेंड करेगा गिवन क्या क्या है। एक बार हम V square by R T लगाया क्योंकि आई गिवन नहीं था। इस बार नंबर टू में आर गिवन नहीं था तो वी आई टी लगा दिया। नंबर थ्री में देखो आई स्क्वायर आर टी लगा दिया because we given नहीं है। तो वही है, क्या क्या गिवन है उस पर डिपेंड करेगा और फॉर्मूला लग जाएगा। कोई डाउट? तो नंबर थ्री हमारा मेरा करवाने का है,
नहीं।
तो यहाँ पे डायरेक्टली मैं अप्लाई किया। अच्छा और एक चीज़, हाँ स्टैंडर्ड फॉर्म में लेना, स्टैंडर्ड फॉर्म लेना आता ना, हमेशा डेसिमल का आगे सिंगल डिजिट होना चाहिए। डेसिमल में जब भी कन्वर्ट करता है सिंगल डिजिट, तो कैसे करेगा देखो, एक दो तीन चार पाँच छः,
दिख नहीं रहा स्क्रीन।
फिर से देखो फोर्टी एट जितना भी निकला निकला। अगर हमको डेसिमल में कन्वर्ट करना है देखो एक दो तीन चार पाँच छः, तो four point eight ten power six. देखो नीचे वाला देखो एक दो तीन चार, फाइव कट गया मतलब one point five into ten power four. समझ गया स्टैंडर्ड फॉर्म?
हाँ।
हम सिर्फ एक का आगे डेसिमल लाना चाहता है तो जितना स्पेस बचा उतना टेन का पावर आ जाएगा। हम फिर से एक बार रिपीट करके समझा देता है। हमको लाना था
सर अगर फ्रैक्शन में हो तो?
नहीं, वो डेस, डेसिमल में कन्वर्ट करना और फिर स्टैंडर्ड फॉर्म में लाना है। मान लो कुछ ऐसा होता वन टू फोर, ठीक है। तो हम क्या करेगा, डेसिमल को दो घर पीछे शिफ्ट करेगा, तो दो घर पीछे शिफ्ट हुआ मतलब कितना आएगा, इंटू टेन पावर टू, और ये बन गया four point nine eight one two four into ten power two. समझ गया?
हाँ।
तो तुम जितना घर पीछे जा रहा उतना ही टेन का पावर आएगा। क्लियर? तो स्टैंडर्ड फॉर्म में लेना जरूरी है, स्टैंडर्ड फॉर्म में ले लेना बेहतर होगा। या फिर तुम इसको ऐसे लिख देना four eight forty eight hundred kilo joule, ये भी एक अच्छा तरीका है। समझ रहा है? हम किलो में कन्वर्ट कर दिया या किलो वाट आवर में कन्वर्ट कर दो, तुम्हारा चॉइस है। कोई डाउट? ठीक है, किसी को कोई डाउट?
नहीं सर।
ये हम पूरा करवा दिया ऑलरेडी तुम लोग को, ये पूरा बता दिया हम। अभी दो एग्जाम्पल कर देता, एक्सरसाइज नेक्स्ट क्लास कर लेगा, ठीक है।
सर आज के लिए इतना ही छोड़ दीजिए।
छोटा छोटा दो सेकंड का समय देखो ना।
ठीक है sir.
An electric bulb is connected to a 220 volt generator, मतलब कितना दिया हुआ है, वी दिया हुआ है 220 वोल्ट, करंट दे दिया 0.5 यानी कि हाफ एम्पेयर। पूछा पावर क्या है, ये तो डायरेक्ट फॉर्मूला है, P equal to V I. देखो कुछ बताना है हमको, देखो
हाँ। नहीं।
110 वोल्ट, ओ 110 वाट, खत्म। अच्छा 12.13, अच्छा ये एग्जाम में आया हुआ है। An electric refrigerator rated 400 watt operates 8 hours per day. तो तुम पहले देखो पावर कितना दिया हुआ है, 400 वाट। अब देखो वन डे में कितना घंटा है, 8 our, but question में कितना डेज का निकालने दिया है,
थर्टी।
तो पहले हम लोग वन डे का हीट निकाल लेते हैं, ठीक है। तो हीट या एनर्जी जो भी है, वन डे का क्या होगा, पावर इंटू टाइम होगा, मतलब 400 इंटू आठ which is 3200 watt hour. कोई प्रॉब्लम? Because वाट और आवर है ये।
नहीं।
पर ये था वन डे का, हमको क्वेश्चन में निकालने थे 30 डेज का, तो 30 डेज के लिए क्या मल्टीप्लाई होगा,
थर्टी मल्टीप्लाई
तो 3200 इंटू 30 कितना आएगा देखो, तुम ऑब्जर्व करेगा 96,000 वाट आवर।
थर्टी।
कोई प्रॉब्लम? तो इस 1000 को किलो में बदल देगा तो क्या बन गया, 96 किलो वाट आवर।
नहीं।
अब क्वेश्चन में बोला है अगर एक किलो वाट आवर का तीन रुपया है तो जितना प्रोड्यूस हुआ उसका कितना प्राइस होगा?
Into three.
तो कॉस्ट, टोटल कॉस्ट क्या होगा? 96 सिक्स इंटू थ्री which is जो भी आएगा। कोई डाउट? तो हम यहाँ पे भी दिखा देते, देखो हम कैसे लिखा है। पहले पी लिख लिया, टाइम लिख लिया, हीट निकालना है। तो energy consume for one day अभी निकाला 32 watt hour, 3200। So energy consume in 30 days multiply कर दिया। फिर क्या बोला है, cost of one kilo watt hour energy कितना है, रुपीज थ्री। सो जो मेरा टोटल कॉस्ट है वो 96 six into three which is 288। कोई डाउट? ठीक है ना?
हाँ।
यहाँ देखो, what determines the rate at which energy is dissipated, power. Rate of energy is the power. 5 ampere I दिया हुआ है, 220 वोल्ट we दिया हुआ है, टाइम दिया हुआ है। डिटरमाइन द पावर, टाइम का कोई मतलब ही नहीं है बिकॉज पावर क्या होता है, वी आई नहीं होता है।
हाँ।
220 इंटू फाइव खत्म, आंसर आ गया। आई थिंक 1100 वाट। तो इसी के साथ हम लोग का एग्जाम्पल्स खत्म। अब तो एक नंबर टू में क्या किया है, वो गलती से हीट निकाल दिया होगा, क्वेश्चन पूरा नहीं पढ़ा, ठीक है। क्वेश्चन में क्या निकालने दिया, अच्छा determine the power and the energy, energy भी निकालने दिया रे, लास्ट में एनर्जी निकाल देना, पहले पावर अलग से निकालना, फिर एनर्जी क्या होगा, पावर इंटू टाइम। ये शायद पावर पढ़ा नहीं है, सीधा एनर्जी निकाल दिया, इसलिए आई स्क्वायर आर टी लगा दिया, छोड़ो उससे मतलब नहीं है। पर तुम लोग समझ गया ना हम क्या किया है, किसी को कोई डाउट नहीं है ना। पहले power equal to V I निकाला, जो आ गया 1100 वाट। फिर एनर्जी क्या होगा, पावर इंटू टाइम, मतलब 1100 इंटू टाइम कितना, दो घंटा। तो जो होगा वाट आवर होगा, तुमको जूल में कन्वर्ट करना है तो कर देना सेकंड्स में करके। समझ गया? किसी को कोई डाउट यहाँ तक?
नहीं सर।
क्योंकि नेक्स्ट क्लास एक्सरसाइज होगा और एक्सरसाइज नेक्स्ट क्लास ही हम खत्म करेगा।
नहीं।
लंबा एक्सरसाइज है पर हमको नेक्स्ट क्लास खत्म करना है। एक्सरसाइज का पूरा सोल्यूशन है इसमें। और नेक्स्ट क्लास तुम लोग भी पेन एंड पेपर लेके बैठना ताकि तुम लोग भी रफली हो सॉल्व करे। तो तुम लोग का इलेक्ट्रिसिटी का फिलहाल होमवर्क है सीरीज इन पैरेलल से जो भी हम सम्स करवाया आज तक एग्जाम्पल तक हमको करके भेजो। तुम लोग last class series and parallel का सम्स नहीं भेजा, ठीक है।